हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल एल के आई लर्न में तो फ्रेंट्स आज हम जानेंगे जन्मस्तमी पर टैन लाइन हिंदी में तो चलिए सुरू करते हैं पहली लाइन है जन्मस्तमी हिंदूओं के परमुक तेहारों में से एक है दूसरी लाइन है यह तेहार भाद्रपद की किष्ण पक्ष अस्तमी को बहुती धुनदाम के साथ मनाया जाता है तीसरी लाइन है इस दिन भगवान श्री किष्ण ने मतुरा के कारावास में देव की वह वासु देव के पूत्र के रूप में जन्म लिया चोथी लाइन है बगवान स्री किष्ण का पालग पोशन गोपुल में मातायसोदा वय नंद बाबा ने बहुत ही लाड़ प्यार से किया पाँचवी लाइन है स्री किष्ण भगवान विष्णु के आठवे अवतार थे जो कंसरूपी बुराई का अंत करने के लिए धर्ती पर अवत्रीतों हुए थे चटी लाइन है इस दिन मंदिरों को फूलों से सजाते हैं और स्री किष्ण लिलाओं को जाकियों से करदसित करते हैं साथवी लाइन है इस दिन भगवान स्री किष्ण की भक्ती में भव्य उस्सव के लिए दही हंडी रास लिलाओं अन्य समारों अयोजित किये जाते हैं आठवी लाइन है लोग स्री किष्ण के लिए नई वस्तर खरीद कर इस दिन उन्हें सजाते हैं और उन्हें पालने में भी जुलाते हैं नोवी लाइन है जो लोग मंदिर नहीं जा पाते वह लोग अपने घरों में ही स्री किष्ण का जनम को उल्लास के साथ भजन किर्तन करके मनाते हैं दस्री लाइन है यह पर हमें धरम के मार्ग पर अगर सर होने की सीख देते हैं हमें स्री किष्ण के दिखाए गए मार्ग पर चलने का प्रियास करना चाहिए अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करें सस्क्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें तब तक के लिए बाए धन्यवाद